दोस्तों आज हम बात करेंगे डिफरेंट types of door के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं टॉपिक को। सबसे पहला जो टाइप आता है दैट इज रिवॉल्विंग डोर। अब ये किस तरह की बिल्डिंग के लिए यूज किया जाता है वो इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है उसमें से क्वेश्चन। तो रिवॉल्विंग डोर जो यूज होता है वो होता है एयर कंडीशन बिल्डिंग के लिए। अब देखिए एक्चुअली में जो रियल में होता क्या है कि जो स्लाइडिंग डोर है और जो रिवॉल्विंग डोर है, अभी हम आगे पढ़ेंगे स्लाइडिंग डोर क्या होता है। तो ये जो दोनों डोर है ये दोनों ही एसी बिल्डिंग के लिए यूज किया जाता है, लेकिन जो थ्योरी वाली हमारी कंसेप्ट कहता है या जो बुक्स कहती है वो ये कहती है कि रिवॉल्विंग डोर ही एसी बिल्डिंग के लिए यूज किया जाता है। तो जब आपको क्वेश्चन में मिलता है एग्जाम में तो आपको रिवॉल्विंग डोर ही टिक करना है एसी बिल्डिंग के लिए, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। जबकि जनरली हम देखते हैं मॉल में तो वहाँ पे स्लाइडिंग डोर भी मिल जाते हैं और रिवॉल्विंग भी मिल जाते हैं। तो जैसे कि बात करें रिवॉल्विंग डोर की, तो आपने देखा होगा जो शॉपिंग मॉल का एंट्रेंस होता है वहाँ पे इस तरह के डोर आपको मिलता है जहाँ पे रिवॉल्विंग डोर आपको मिलता है, ठीक है। जब बहुत ज़्यादा ऑडियंस होती है तब इस तरह के डोर यूज़ किए जाते हैं, क्योंकि इसमें चार बॉक्सेस बन जाते हैं, वहाँ से एक बार में काफ़ी सारी ऑडियंस अंदर आ सकती है, ठीक है। तो ये हो गया पहला टाइप। दूसरा बात करते हैं तो आता है rolling door. Rolling door simple सा है, जैसे कि कमर्शियल बिल्डिंग हमारी होती है, जैसे कि हम कह सकते हैं गोडाउन हो गया या फिर शॉप हो गया। तो आप देख सकते हैं इमेज में जो हमारे सिंपल हम बोलते हैं जिसको शटर, तो शटर वाले जो डोर होते हैं वो हम जनरली दुकानों में देख सकते हैं और वहां पे आप इसको यूज करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया second type rolling door, use for the commercial building, ठीक है। तीसरा जो आता है दैट इज कोलैप्सिबल डोर। इसी को हम चैनल गेट भी बोल देते हैं, ठीक है। जनरल लैंग्वेज में हम बोलते हैं इसको चैनल गेट। ये होता किस लिए? Entrance of the main building. तो अगर आप कभी बैंक गए हो, वहां पे देखा हो आपने जो सबसे बाहर का गेट होता है सिक्योरिटी पर्पज के लिए, वहां पे हम इसको यूज करते हैं, या फिर लिफ्ट का जो बाहर का गेट होता है वहां भी हम इसको यूज करते हैं। तो ये दोनों ही जगह पे ये डोर यूज किया जाता है, बैंक में और लिफ्ट में, आपने जनरली देखा भी होगा। तो मेन जो पर्पज होता है इसका वो होता है सिक्योरिटी, क्योंकि ये लोहे का बना होता है, काफी मजबूत होता है, इसलिए, ठीक है। चौथा टाइप जो आता है दैट इज स्लाइडिंग डोर, जिसकी मैंने बात शुरू में की थी। ये भी आपको इसी बिल्डिंग में यूज किया जाएगा। देखिए जैसे कि आप देख रहे हैं इसको इमेज में कि ये मॉल की एक स्टेयर्स है, उसके नीचे इसको यूज किया गया है, ठीक है। तो यहाँ से हो सकता है कोई अंदर अलग दुकान शुरू हो रही हो या कोई मॉल शुरू हो रहा हो अलग से छोटा, तो वहां पे इसको यूज किया जा सकता है। जैसे कि use for the improper space availability. अब ये यूज कहाँ पे होता है? जहाँ पे स्पेस की कमी होती है, यानी कि देखिए जो इमेज आपको दिख रही है वहां पे आप देख रहे हैं कि जहाँ से सीढ़ी आ रही है नीचे या जो स्टेयर्स नीचे आ रही हैं, अगर मैं इसको ओपन होने वाला गेट बनाता हूँ तो यहाँ पे एक स्पेस इसको चाहिए होगा खुलने के लिए, तो यहाँ पे क्या है ना ये जगह रोक लेगा। तो इसलिए हमने यहाँ पे क्या यूज किया, स्लाइडिंग डोर यूज किया, ताकि वो स्लाइड कर जाएगा और उसको एक्स्ट्रा स्पेस नहीं चाहिए खुलने के लिए। तो ये इसका मेन यूज होता है और ये भी आप शॉपिंग मॉल में देख सकते हैं, ठीक है। जो बड़े ब्रांड्स होते हैं उनका जो एंट्रेंस होता है वहां पे इस तरह के डोर जनरली पाए जाते हैं। नेक्स्ट आता है लेवर डोर। ये क्या होता है? Use for the ventilation but avoid the visibility. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें विजिबिलिटी नहीं है, यानी कि अंदर कुछ भी नहीं दिख रहा है आपको, लेकिन ये जो पार्ट्स आप देख रहे हैं छोटे छोटे, यहाँ पे वेंटिलेशन आपको दिख जाएगा, यानी कि झरोखे टाइप में काम करेगा। तो ये कब यूज होता है? ये होता है बाथरूम के लिए, क्योंकि वहां पे हमें विजिबिलिटी चाहिए नहीं होती है, लेकिन चूंकि अंदर पानी होता है तो वहां पे जो है भाप बन जाती है इस तरह से गर्म पानी से। तो होता क्या है कि इसमें वेंटिलेशन आपको प्रॉपर देना होता है, वरना जो ह्यूमिडिटी है वो बहुत बढ़ जाती है, तो वहाँ पे हम इसको यूज़ करते हैं लेवर डोर को, राइट। नेक्स्ट आता है स्विंगिंग डोर। ये यूज होता है रेजिडेंशियल बिल्डिंग के लिए। जो स्विंगिंग डोर होता है, सॉरी फंबल हो गया, तो स्विंगिंग डोर जो होता है आपका वो जनरली आप घरों में यूज करते हैं जो हमारे नॉर्मल डोर होते हैं, चाहे वो वन साइड में हो या फिर दो उसके जो स्विंग करने वाले पोर्शन हो सकते हैं। जैसे कि आप फोटो में देख रहे हैं, यहाँ पे एक जो इमेज है सेकंड वाली, उसमें आपको एक सिंगल डोर दिख रहा है जो कि एक रिवेट के अबाउट ये स्विंग करता है या फिर रोटेट करता है। और दूसरी जो इमेज दिख रही है आपको, उसमें जिस तरह से आपने देखा होगा कि पुलिस स्टेशन के जो पिक्चर आती थी हमारी पुरानी, जो बॉलीवुड मूवीज होती हैं, उनमें आपने देखा होगा इसको इस तरह के डोर यूज होते हैं पुलिस स्टेशन में। तो ये दोनों ही स्विंगिंग के अंदर आते हैं, यानी कि ये रोटेट करते हैं एक पिन के अबाउट, राइट। तो ये आपके कुछ टाइप्स थे। Thank you so much for watching this video. Have a nice day.